दोस्तों, क्या बाइक टैक्सी हमारे इंडिया में लीगल है या इलीगल है? अगर लीगल है तो फिर हर शहर में हम बाइक टैक्सी वालों को क्यों परेशान किया जाता है? इसी बारे में हम लोग इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे। तो विदाउट एनी डिले चलो स्टार्ट कर। Hey Dosto, welcome back to the channel. मैं हूं आपका दोस्त विश्वनाथ। एक न्यू वीडियो न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का एक ही रीज़न है, हमारे एक सब्सक्राइबर भाई हैं जिनका नाम है शुभम मोरे। उन्होंने मुझे अपना एक इंसिडेंट भेजा है। वो Pune चिंचवड में राइड कर रहे थे, उनके पास एक राइड आई। उस राइड में दोस्तों कस्टमर के पास गए, कस्टमर ने उसको क्या किया, मैं उसके पास स्कूटी है, स्कूटी में बैठ के गया। बैठ के जाने के बाद वो बोलता है थाने में ले गया सीधा। तो दोस्तों एक्चुअली क्या है, ये जो कस्टमर था ये था ऑटो वाला, ठीक है। अब ऑटो वाले ने इसका बुक करके, नॉट शिवम, इसके जैसा और भी बहुत सारे लोग हैं जिसके साथ ऐसा हो रहा है। तो इस इंसिडेंट को शेयर करने का एक ही रीज़न है दोस्तों, ये जो शुभम जी हैं इन्होंने अपना इंसिडेंट मुझे भेजा है और उनको बड़ा मतलब है ना, ये शुभम मोरे जी जो हैं Pune चिंचवड में, ये बीटेक लास्ट ईयर मतलब लास्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट है। इनका फ़ोटो ये है, देख लीजिए। इनका स्कूटी है, वो भी मैं स्क्रीनशॉट लगा रहा हूँ, आप देख सकते हैं इनके स्कूटी का स्क्रीनशॉट। नंबर भी मैं आपको एक बार बोल के बता दे रहा हूँ। इनका गाड़ी का नंबर है M H fourteen F L five two one nine ये है। और शुभम जी जो हैं बीटेक स्टूडेंट है। तो दोस्तों इसको ऑटो वाले पकड़ के ले गए थाने में और वहाँ पे थाने में बोला कि इसका जो है चालान होगा। तो वहाँ पे इंस्पेक्टर थे विजय जाधव जी, सब इंस्पेक्टर, उन्होंने कहा पचहत्तर सौ रुपये का आपका चालान होगा, लीगल कंप्लेंट दर्ज होगा। और जो ऑटो वाले से उन्हीं इंस्पेक्टर के सामने उसको थ्रेट देने लगा कि भैया इसका जो ग्रुप फ़ोटो है मैं खींच ले रहा हूँ और शुभम का ये फ़ोटो खींचने के बाद अपने ग्रुप में, ऑटो ग्रुप में डाल दे रहा हूँ और जहाँ पे भी ये दिखेगा वहाँ पे इसको पकड़ के हम मारेंगे, उस इंस्पेक्टर सर के सामने। तो ये सब चीज़ सुन के मुझे लगा कि यार इसके ऊपर तो वीडियो बनाना चाहिए, इसलिए मैं आप लोगों के सामने आज बैठा हूँ। और नॉट शुभम, इसके तरह बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस तरीके से हरासमेंट होते हैं। तो अब दोस्तों अब एक बात आती है कि क्या बाइक टैक्सी सच में लीगल है या इलीगल है हमारे इंडिया में। देखिए अगर लीगल है तो सिंपल यार हम लोगों को तो परेशान नहीं किया करना चाहिए, चाहे वो पुलिस हो चाहे कोई भी प्रशासनिक लोग हो। और अगर बाइक टैक्सी इलीगल है तो फिर पूरी तरीके से बंद कर दो, ठीक है। जैसे कि अगर बाइक का कॉमर्शियल बाइक है तो ही हम यूज़ कर सकते हैं। सिंपल गवर्नमेंट एक लॉ ला दे कि भैया कॉमर्शियल बाइक है आपका, टैक्स पे कर रहे हो, येलो प्लेट है तो आप चलाओगे, अदरवाइज़ नहीं चलाओगे। लेकिन ऐसा हो जाएगा तो भी ठीक है, हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कम से कम हरासमेंट नहीं होना चाहिए। सिंपल दोस्तों कंपनी को करना चाहिए, जब भी ऑन बोर्ड करते हैं, चाहे वो देखिए स्विगी जोमेटो या और भी कोई डिलीवरीज कंपनी में हम काम करते हैं, तो वहाँ पे ना प्रॉपर प्रॉपर हमको ड्रेस मिलता है, जिसकी वजह से हमें पुलिस जो है हरासमेंट नहीं करती है और वो बहुत मतलब सोचते हैं डिलीवरी बॉय है और जाने देते हैं। बट अगर मोबाइल होल्डर लगा के रखते हैं, जैसे Pune में शिवम मोरे जी के साथ हुआ है, ऐसे ही कलकत्ता में होता है। और कलकत्ता के मेरे पास ऑलमोस्ट थाउजेंड्स ऑफ कमेंट है और वहाँ के लोगों जो कि इंडिविजुअली मैं 20-25 लोगों को जानता हूँ जो मुझे व्हाट्सएप पे Instagram पे फॉलो करते हैं और मुझे वहाँ के इंसिडेंट बताते रहते हैं। तो बताते हैं कि भैया कलकत्ता में नहीं है। तो भाई आप लोग और कलकत्ता के बहुत सारे लोगों ने ग्रुप भी बना रखा है इससे रिलेटेड, और वो they are fighting each and every day against the police, against the process और जो कुछ भी है वहाँ पे गलत, उसके against they are fighting each and every day. लिए दोस्तों कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कंपनी कुछ करे, हम लोग क्यों लड़े। अगर आपको नहीं करना है, हमें नहीं देना है, तो सीधा मना कर दो कि भैया नहीं होगा। कंपनी पे कॉल करोगे कस्टमर केयर पे तो बोलते हैं कि आप मोबाइल मत लगा के चलो, ठीक है, आप हेलमेट मत पहनो कंपनी का, या फिर आप ऐसे मत करो वैसे मत करो, अलग अलग एक्सक्यूज़ेस देते हैं। जी हाँ, तो जो शुभम मोरे जी हैं, इन्होंने भी कस्टमर केयर पे कॉल किया। उन्होंने कस्टमर केयर rapido ने जो आंसर दिया वो उन्होंने बोला कि सर हमारा जो परमिट है वो नेशनल लेवल पे मिल चुका है, लेकिन स्टेट लेवल पे नहीं मिला, यानी कि Pune जहाँ पे चला रहे Pune में वहाँ नहीं, पूरे महाराष्ट्र में मिल चुका है, ठीक है, पूरे इंडिया में मिल चुका है, लेकिन महाराष्ट्र में नहीं है, इस वजह से वहाँ पे परेशान कर रहे हैं, तो आप थोड़ा मत चलाओ, फूड डिलीवरी कर लो। तो ये लॉजिक जवाब नहीं होता है मेरे rapido को ये है। और rapido अब छोटी मोटी कंपनी नहीं रही, बाइक टैक्सी में नंबर वन है। तो इसको भाई हम अपने राइडर के बारे में सोचना चाहिए कि अगर राइडर को इतनी हरासमेंट नहीं होना चाहिए यार। कोई अगर अपने करियर को लेके कुछ अच्छा करके पार्ट टाइम करके आप कुछ earn करना चाह रहे हैं और ऐसा अगर हरासमेंट होगा, कुछ ऑटो वाले, ऑटो वालों क्या होते हैं, देखिए ऑटो वाले वो पढ़े लिखे उतने नहीं होते हैं, ये मेरा मानना है, क्योंकि मेरे साथ भी कई ऐसे इंसिडेंट हुए हैं, आई एक दो दिन पहले भी हुआ है, ठीक है, इसलिए वो ऐसा काम करते हैं। नहीं तो पूरे इंडिया में दोस्तों काम करके खाने का सबको हक है। कहीं ना कहीं पहले ऑटो वाले इतना हरासमेंट करते थे लोगों को। सपोज़ आप रेलवे स्टेशन से घर जाना है तो आपका डिस्टेंस है दस किलोमीटर, तो उस दस किलोमीटर का जो ऑटो वाला चार्ज करता था दोस्तों एक टाइम पे, वो मांगेगा पाँच सौ रुपये। और रात के अगर बारह बजे का टाइम है और मतलब ओवरनाइट है तो आपसे बोलेगा भैया आठ सौ नौ सौ लगेगा। और आज के टाइम पे चाहे कोई भी ट्वेंटी फोर आवर्स में कोई भी टाइम हो, अगर आपके पास मोबाइल है और आप बाइक टैक्सी कर सकते हैं बुक, बड़े आराम से आइए उसी में सौ डेढ़ सौ रुपये में, और एक्स्ट्रा टिप अगर देना चाहे तो राइडर और खुश हो जाता है। तो इस वजह से देखिए टाइम टू टाइम जो रेवोल्यूशन है ना दोस्तों, वो टाइम टू टाइम चेंज आते रहेगा। अभी अभी V S K vlog Vishwanath Dey मैं बना रहा हूँ, हो सकता है और भी नीचे से अभी आए रहे होंगे, बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स आएंगे जो मेरे से इंस्पायर्ड होंगे कि भाई ये वीडियो ऐसे बना रहे तो हम भी बनाएंगे। इसी तरीके से हर फील्ड में इनोवेशन टाइम टू टाइम आता रहता है, ठीक है। इसी बदलाव, क्योंकि ज़िंदगी का नाम बदलाव है दोस्तों, और इससे हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। लेकिन ये कुछ लोग ऐसे हैं कि सोच रहे हैं कि हमारी कमाई खा जा रहे हैं, ऐसा नहीं है। अगर वो नहीं खाएगा तो कोई और खाएगा दोस्तों, खाएगा ज़रूर। आपके पास मेहनत, अगर आप काम करने के लिए आए हो, आप काम करोगे तो आपसे से कोई छीन नहीं सकता आपका निवाला, ठीक है। ऊपर वाले ने ये सबके लिए करके रखा। अब दोस्तों मैं सभी पुलिस डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि जितना रेस्पेक्ट आप हमारे जो लीडर्स होते हैं, नेतागण होते हैं, उनको जितना रेस्पेक्ट देते हैं, काश अगर उतनी ही रेस्पेक्ट हम आम आदमी को भी देने लगे तो कहीं ना कहीं एक विश्वास जगेगा। अगर कुछ होगा तो एक चलो भैया इस पुलिस स्टेशन जाना है। लेकिन एक पता नहीं कैसी धारणा हो गई है हमारे अंदर, अगर कुछ होता है ना तो हम आपस में सुलटा लेते हैं, बुलाते नहीं क्योंकि यार बोलता है तुझे भी पैसा देना पड़ेगा, मुझे भी देना पड़ेगा, आपस में निपटा लेते हैं। तो दोस्तों बस यही कहूँगा कि अगर हम तरक्की करेंगे तो तभी हम, हमारा देश तरक्की करेगा। तो आप लोगों को भी ये चीज़ लाना होगा। मैं सभी के लिए ऐसा बोल रहा हूँ। और कुछ लोग होते हैं, ऐसा नहीं पूरा डिपार्टमेंट ख़राब होता है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पूरे डिपार्टमेंट को बदनाम करते हैं। बहुत सारे पुलिस, हम, अगर मैंने दिल्ली एनसीआर के इतनी वीडियोस बनाई हुई है पुलिस के साथ, उनका रेस्पेक्ट, उनके बात करने का तरीका और वो जो नॉर्मली बात करते हैं बहुत जेंटली, बहुत ऐसा लगता है कि हाँ आपको, आप किसके साथ बात कर रहे हो। लेकिन कुछ जगह पे ऐसा होता है वो तू तड़ाके से माँ बहन की गाली तक देने लग जाते हैं, ठीक है। तो फिर यार आप लोग एक एग्जाम्पल मतलब सेट कर देते हो कि ऐसा है, जबकि आप लोग इतने अच्छे अच्छे यूपीएससी एग्ज़ाम दे के पास करके इस पोस्ट पे बैठे हो। दोस्तों देखिए, आज जो है शुभम मोरे जी के साथ ये इंसिडेंट हुआ है, कल आपके साथ या मेरे साथ हो सकता है। हमारे दिल्ली एनसीआर में तो ऐसा नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे जितने भी डिपार्टमेंट में सब कुछ है, सबको पता है। और यहाँ पे लीगली मेट्रो के बाहर मैं आपको किसी दिन इसी सब्जेक्ट के ऊपर ना एक लाइव वीडियो बनाऊंगा। मेरे को आज ही ऐसा ध्यान आया कि इसके ऊपर एक लाइव वीडियो बनाना चाहिए। लाइव कैसा, वहाँ पे मैं इंटरव्यू लूँगा कि वहाँ पे 100 से 200 ऑटो वाले खड़े होते हैं और 20 से 25 कम से कम बता रहा हूँ, 50-60 एक साथ बाइक टैक्सी खड़े होते हैं, लेकिन they are talking like friends, but उनमें कोई ऐसे भेदभाव नहीं होता है। जबकि वो लोग जो यहाँ के ऑटो वाले हैं ना, क्योंकि ना वो भी काम करने आए हैं, वो लोग ना इन्फॉर्मेशन लेते हैं कि यार बाइक आपके ऐसे कैसे होता है, ये कैसे काम करता है, ये कैसा काम करता है, मतलब ये होता है ना क्यूरियोसिटी जा, जानने की इच्छा। शुभम जी जो थे, शुभम मोरे, ये डर गए बहुत और इन्होंने इस चीज़ को लेके बाइक टैक्सी चलाना बंद कर दिया। तो अब कंपनी पे क्या इम्पैक्ट किया, कंपनी को तो देखिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उन्होंने तो सीधा बोल दिया कि आप बाइक टैक्सी मत चलाइए, आप फूड डिलीवरी कर लीजिए। दोस्तों मुझे लगा कि इस वीडियो में शिवम जी की जो बात है वो रखनी चाहिए, शिवम के साथ जो हुआ है, और ऐसे ही हर दिन किसी न किसी के साथ होता है। कलकत्ता से बहुत सारे लोग मेरे को करते हैं आए दिन मैसेज, व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे।
तो इसमें कहीं ना कहीं देखिए कम, कंपनी को भी स्टेट से परमिशन लेने के बाद तभी ऑन बोर्ड करो, नहीं तो फिर परेशानी होती है। अब शुभम जी हैं, इनका ये सीधा सीधा बोल दिया कि भैया अब मैं तो नहीं चलाऊँ। अब इसमें बाकी आप लोग के शहर में क्या कुछ है बाइक टैक्सी को लेकर दोस्तों बता देना, वहाँ पे लीगल है, चल रहा है नहीं चल रहा है। तो जहाँ जहाँ पे सबसे ज़्यादा परेशानी होती है वो है कलकत्ता, जयपुर, Pune और आपका इंदौर, मध्य प्रदेश में कुछ जगह हैं, खास करके इंदौर। बाकी हमारे दिल्ली एनसीआर में ऐसी कोई परेशानी नहीं है, सब अच्छे से चला रहे हैं सब कुछ। ऐसा नहीं बाइक टैक्सी सभी सर्विसेज में कोई दिक्कत नहीं करती है, हम खास करके पुलिस डिपार्टमेंट वेरी सपोर्टिव। तो इस वीडियो को दोस्तों यहीं ख़त्म करते हैं। अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ Subscribe करके जाना, मैं इसी तरीके से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। मिलते हैं कल किसी नए वीडियो में, और आप सभी को VSK Vlog यानी Vishwanath Dey की ओर से लोहड़ी और मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। As always, go for your passion and live for your dream. Thank you so much for watching and don't forget to subscribe the channel.